Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, ये मैं एक नई प्लेलिस्ट बना रहा हूँ जो कि रहेगी power virtual agent के ऊपर। ओके, मैं मेरी एक दूसरी एक और प्लेलिस्ट चल रही है जो प्योरली एज्योर के ऊपर है। अगर आप उसमें एज्योर सीखना चाहते हो हिंदी में और कंप्लीट एज्योर सीखना चाहते हो, मतलब वो एज्योर जो है, जो मैंने प्लेलिस्ट बनाई है, जो सीरीज़ बनाई है, वो कोई एक किसी एक पर्टिकुलर कोर्स से रिलेटेड नहीं है। उसमें जो कुछ भी एज्योर है, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर का रहेगा या फिर पैस का कंपोनेंट का रहेगा, मैं उसमें सब धीरे धीरे डालता रहूँगा। और मैंने काफ़ी सारे वीडियोस डाले भी हैं उसमें और उसमें कंटिन्यू डालता भी रहूँगा। अगर आप एज्योर सीखना चाहते हो अच्छे से या आपका कोई दोस्त सीखना चाहता है तो आप प्लीज़ मेरे उस वाली दूसरी वाली प्लेलिस्ट में जाइए, मेरे चैनल में जाके मेरी प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको एज्योर की प्लेलिस्ट मिलेगी। ओके, तो गाइज़ ये मैं दूसरी प्लेलिस्ट स्टार्ट कर रहा हूँ power virtual agent की। Power virtual agent क्या है बेसिकली? अब ये एक सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस में आता है, ओके, जो कि आपका एक तरह से नो कोड वाला सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस है। जैसे कि अभी एज्योर में सैस कैसे रहता है, माइक्रोसॉफ्ट आपको जो है सब कुछ डेवलप करके देता है, सब सारी एप्लीकेशन वो मैनेज करता है, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर उनका रहता है, सब कुछ उनका रहता है। आपको सिर्फ जो है एप्लीकेशन मैनेज करनी है या फिर एप्लीकेशन सॉरी यूज़ करनी है आपको, मैनेज नहीं यूज़ करनी है। जैसे कि जीमेल हो गया आपका या फिर आपका हॉटमेल हो गया, ये आपका सैस में आता है, सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस में। इसमें आपको ना तो हार्डवेयर मेंटेन करना है, ना ही आपको कोड मेंटेन करना है, कुछ नहीं करना है, सिर्फ आप उस सर्विस यूज़ कर रहे हो। वैसे ही power virtual agent एक Chat bot की सर्विस प्रोवाइड कराता है आपको, यानी कि आप पावर वर्चुअल माइक्रोसॉफ्ट का power virtual agent के थ्रू आप जो है एक Chat bot बना सकते हो। Chat bot कैसे बना सकते हो? आपको इसके लिए कोई कोडिंग नहीं चाहिए, आपको कोई लैंग्वेज का नॉलेज नहीं चाहिए, सिर्फ आपको इसमें लॉजिक बनाना है कि जो आपका Chat bot रहेगा उसमें लॉजिक क्या फीड करना है आपको, और आप ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस के थ्रू आप लॉजिक बिल्ड कर सकते हो। इसमें किसी डेवलपर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, किसी डेटा साइंटिस्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये एक तरह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है जिसको आप ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस के थ्रू आप अपना लॉजिक बिल्ड कर रहे हो और Chat bot बना रहे हो। अब Chat bot हो सकता है आप में से बहुत से लोग जानते होंगे, लेकिन बहुत से लोग नहीं जानते होंगे। तो Chat bot क्या होता है कि मान लो लेट से मेरी कोई एप्लीकेशन चल रही है और अभी नॉर्मली कैसा होता है, कोई भी कस्टमर्स होते हैं, कभी किसी उसमें कंप्लेंट करते हैं, लेट से बैंक में कंप्लेंट करना है कि भाई मेरा क्रेडिट कार्ड ब्लॉक करना है, या फिर मुझे पर्सनल लोन के बारे में जानना है, या फिर होम लोन के बारे में जानना है। तो नॉर्मली क्या करता बंदा, कॉल करता उनके कस्टमर केयर में, राइट। तो अभी आज की टेक्नोलॉजी में क्या है कि हर एक जो बड़े बड़ी कंपनीज़ हैं उन लोगों ने क्या कर दिया, Chat bot बनाने स्टार्ट कर दिए हैं, और वो Chat bot अपनी जो उनकी बैंक की साइट है उस पर इंटीग्रेट कर देते हैं वो।
ताकि जब भी कोई यूज़र या कोई कस्टमर उनकी साइट को एक्सेस करे तो उसको Chat bot ओपन करके दे और जो भी क्वेरीज रहेगी वो उसको वहाँ पर टाइप करके Chat bot के थ्रू इन्फॉर्मेशन ले सकता है। यानी कि अब उस कस्टमर को बार बार कॉल करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि वो Chat bot ही उसको आ, उसको जो है रिप्लाई देगा कि भाई उसका ज़रूरत क्या है, उसको क्या रिक्वायरमेंट है, क्या पूछना चाहता है। यानी कि जो भी वो पूछेगा Chat bot से, वो जो है Chat bot उसको रिप्लाई करके देगा। इसको और अच्छे से समझने के लिए मैं आपको ले चलता हूँ एक बैंक की साइट में। ये मैंने H D F C bank की साइट खोली है, यहाँ पर मैं इसको साइट को ओपन करता हूँ और आप देख रहे होंगे ये मेरी बैंक की साइट खुल गई है। ओके, मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ और यहाँ पर देखिए आपको एक आस्क एवा करके आ रहा है। अब जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए ये मेरा एक बोट खुल गया, एक अलग से विंडो खुल गई है। तो इसे कहते हैं Chat bot, एक ऐसा बोट जिसमें आप टाइप करते हो और वो आपको वैसा वैसा इन्फॉर्मेशन देता है। अब ये देखिए आपका जो है Chat bot में आप पूछ रहा है कि how can I help you today, तो आपको कोविड नाइन्टीन रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए कि व्हाट्सएप बैंकिंग के बारे में जानना है या फिर रीसेट पिन करना है, ब्लॉक कार्ड करना है। अगर मैं मान लो यहाँ पर करता हूँ कि व्हाट्सएप बैंकिंग सेलेक्ट करता हूँ तो बोलता है अच्छा please choose from a service below to get started. आपको इन दोनों में से कोई एक सर्विस चूज़ करो कि आपको व्हाट्सएप बैंकिंग के लिए रजिस्टर करना है या फिर व्हाट्सएप एच डी एफ सी की व्हाट्सएप बैंकिंग में है क्या। तो मैं चलो इस पर क्लिक करता हूँ। तो ये जिस जैसे जैसे मैं इसको क्वेश्चन पूछता रहूँगा इस Chat bot को, जो कि इन्होंने आस्क एवा करके नाम दिया हुआ है, वैसे वैसे ये मेरे को आंसर करता रहेगा। तो बेसिकली क्या होता है, ये है Chat bot जिसमें प्री डिफाइंड आपके जो है इन लोगों ने डिफाइन कर रखे हैं, वेरिएबल्स डिफाइन कर रखे हैं, लॉजिक बिल्ड कर रखा है कि कस्टमर क्या क्या पूछ सकता है। कस्टमर को अगर बैंक के बारे में जानना है तो बैंक जो सर्विस दे रहा है वो सर्विस क्या क्या कस्टमर वो सर्विस के बारे में पूछ सकता है, वो सारे के सारे इन लोगों ने बैकएंड में लॉजिक बिल्ड कर रखा है। कस्टमर को सिर्फ साइट पे जाके वो Chat bot ओपन करना है और आपको वहीं के वहीं इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। आपको जो है कस्टमर केयर में कॉल नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि कस्टमर केयर में आपका कई बार ऐसा होता है कि वेटिंग पे जाता है, आपका कॉल नहीं लगता है, आपका बहुत ज़्यादा आपको वेट करना पड़ता है, आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हो। तो ये जो है एक Chat bot की फैसिलिटी है। ये Chat bot अलग-अलग आप टेक्नोलॉजी से बना सकते हो, जैसे कि अभी माइक्रोसॉफ्ट ने तो अपना power virtual agent बना रखा है, ओके। वैसे ही एज्यूर में भी एक एज्यूर बोट फ्रेम करके आता है जिसके थ्रू आप Chat bot बना सकते हो। तो ऐसी मार्केट में हो सकता है कि और भी ऐसे सॉफ्टवेयर होंगे जिसके थ्रू आप Chat bot बिल्ड कर सकते हो, बट फिलहाल यहाँ पर मैं आपको माइक्रोसॉफ्ट का power virtual agent के बारे में बता रहा हूँ, जिसके थ्रू आप इस तरह का Chat bot अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए बना सकते हो, ओके। तो गाइज ये था हमारा power virtual agent यानी कि एक Chat bot का इंट्रोडक्शन।
तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब कीजिए जो भी Chat bot बनाना सीखना चाहते हैं, अपनी ऑर्गेनाइजेशंस को हेल्प करना चाहते हैं, इम्प्रूवमेंट लाना चाहते हैं, कुछ ऑटोमेशन, कुछ अलग से कुछ करना चाहते हैं अपने मैनेजमेंट को दिखाने के लिए, तो आप जो है प्लीज़ मेरे वीडियो को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आप मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए और पूरा वीडियो देखिए तो ही आपको आगे जाके समझ में आएगा। सो गाइज़, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अब अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thanks very much.